जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है, तो सभी लोग आ जाएं फटाफट से। और आज का ये गणित पेडागॉजी का लगभग अपना जो प्रैक्टिस सेट है, दसवां प्रैक्टिस सेट है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके बाद अपन नेक्स्ट जो अपनी होगी, या तो हिंदी आपकी करवाई जाएगी या फिर व्याकरण, तो है ना, तो बहुत बढ़िया। सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज का ये वीडियो। जो भी साथी अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं वो टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक और ज्वाइन हो जाना है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत सारे लोग आ चुके हैं। स्टार्ट करेंगे आज का ये वीडियो। सभी को जय हिंद, सभी को गुड आफ्टरनून, ठीक है। स्टार्ट होने वाला है आज का वीडियो। 320वां प्रश्न है अपना। कक्षा पाँच के विद्यार्थी समस्या एक बटे दो भागित एक बटे तीन को सही तरीके से हल कर सकते थे, लेकिन वे इस समस्या का हल नहीं निकाल सकते थे कि आधे केक में कितने एक बटे तीन केक के टुकड़े हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण हमें बताना है, सभी लोग बताएंगे, ठीक है। मिल जाएगा, सर्च करो, अच्छे से सर्च करो, I A S study trick search करना है भाइयों। एक बार फिर से सर्च करो, मिल जाएगा, ठीक है। अब हमें बताना है उत्तर, सभी लोग उत्तर बताएं फटाक से कि एक कक्षा पांचवी का विद्यार्थी है, उसकी समस्या है एक बटे दो भागित एक बटे तीन को सही तरीके से हल कर सकता था, लेकिन वे इस समस्या का हल नहीं निकाल सकते थे कि आधे केक में एक बटे तीन केक के टुकड़े हैं। इसका कारण क्या है, सभी लोग बताएंगे। प्रश्न क्रमांक 320 का उत्तर बताना है, तो उत्तर क्या हो जाएगा 320 का, 320 का जो आपका उत्तर हो जाएगा, सभी लोगों ने बताया है क्या कि भिन्नों पर सक्रियाएं बिना संदर्भीकरण और भाषा सहायता पढ़ाई गई है, यानी जो विकल्प नंबर आपका बी है वो बिल्कुल इसका सही हो जाएगा, ठीक है। भिन्न के बारे में बात हो रही तो बी नंबर इसका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न देख लो, है ना। नेक्स्ट क्या है, हमीदा अपने विद्यार्थियों की गणितीय योग्यताओं को समृद्ध करने के लिए उन्हें सदा संख्या प्रतिरूपों का अवलोकन करने और परिकल्पना बनाने देती है। वह बोर्ड पर निम्नलिखित संख्याएं लिखती है और विद्यार्थियों से कहती है कि वे उसका उत्तर लिखें। इक्कीस भागित सात बराबर टू पॉइंट वन भागित जीरो सात, इस प्रकार से संख्या लिखती है। वह प्रश्नों के सेट के माध्यम से यह चाहती है कि विद्यार्थी यह अवलोकन कर सकें। तो बताना है आपका उत्तर क्या हो जाएगा। थोड़ा सा प्रश्न बड़ा है, प्रश्न को थोड़ा सा समझना है, उसके बाद उत्तर बताना है, है ना। इस प्रकार से प्रश्न है और ये चार विकल्प हैं, तब चार में से एक का उत्तर चयन करना है। उत्तर क्या होगा सभी लोग बताएंगे। सभी लोगों ने पर्यावरण पेडागॉजी की वीडियो देखी कि नहीं देखी अभी?
तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा क्या? यदि भाजक और भाज्य दोनों दस की घात से बढ़ाएँ या घटाए जाएँ तो भागफल समान रहता है, है ना। तो यहाँ पर जो वह प्रश्नों के सेट के माध्यम से यह चाहती है कि विद्यार्थी यह अवलोकन कर सकें, यानी कि बी नंबर जो है आपका बिल्कुल सही होगा इसका। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, एक शिक्षक आधार और स्थानीय मान की संकल्पना का विकास करते समय कक्षा में निम्नलिखित पहेली का प्रयोग करता है। मैं आठ दहाइयों और चार इकाइयों से कम हूं, इस गतिविधि का उद्देश्य क्या है? मैं आठ दहाइयों और चार इकाइयों से कम हूं, इस गतिविधि का उद्देश्य बताना है। 322 का उत्तर बताना है, तब आपका उत्तर क्या होगा? दोनों में से ही बता दो। आधार 10 और स्थानीय मान की संकल्पना को दृढ़ करना, योगात्मक आकलन करना। तो प्रश्न क्रमांक आपका thirty three three two two का जो उत्तर हो जाएगा वो क्या होगा? तब आपका उत्तर बताना है कि एक शिक्षक आधार और स्थानीय मान की संकल्पना का विकास करते समय कक्षा में निम्नलिखित पहेली का प्रयोग करता है कि मैं आठ दहाइयों और चार इकाइयों से कम हूं, इस गतिविधि का उद्देश्य है। उद्देश्य क्या हो जाएगा इस गतिविधि का? 322 का आपका उत्तर होगा दोस्तों आधार 10 और स्थानीय मान की संकल्पना को दृढ़ करना, यानी विकल्प नंबर जो ए है वो आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला आपका क्वेश्चन है क्या है? देखो, भिन्नों का योग पढ़ाते समय श्री सिंह द्वारा यह देखा गया कि निम्न प्रकार की त्रुटि बहुत आम है। दो बटे तीन प्लस दो बटे पांच बराबर चार बटे दस, इस प्रकार की जो त्रुटि है वो आम है। श्री सिंह को निम्न उपचारात्मक कार्य करना चाहिए। कौन सा कार्य करना चाहिए? चार विकल्प हैं, चार में से एक का चयन करना है। आस, असमान भिन्नों के योग की संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना तथा बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास कराना, विद्यार्थियों को मेहनत करने की सलाह देना और भिन्नों के योग वाले सवालों का अभ्यास कराना, या फिर हर के लघुत्तम समावर्त की संकल्पना को स्पष्ट करना या समान प्रकार के सवालों का अधिक अभ्यास कराना। तब आपका उत्तर क्या होगा, है ना? इस प्रकार की त्रुटि के बारे में सह निम्नलिखित उपचारात्मक कार्य करना चाहिए। तो कौन सा उपचारात्मक कार्य करना चाहिए? तब सभी का उत्तर सभी को बताना है। उत्तर जो आपका हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा? ए। ए यानी कि असमान भिन्नों के योग की संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना, बाद में समान प्रकार के सवालों का अभ्यास कराना, यानी कि ए नंबर जो है वो इसका सही हो जाएगा। ए नंबर ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार की त्रुटि के लिए जो उपचारात्मक कार्य है कि असमान भिन्नों के योग की संकल्पना को स्पष्ट करने के लिए चित्रात्मक प्रतिरूप देना तथा बाद में जो है समान प्रकार के सवालों का अभ्यास कराना, ये हो जाएगा। भिन्नों की तुलना पढ़ाते समय जिसमें अंश समान है, जैसे तीन बटे पांच और तीन बटे सात, रोहित की प्रतिक्रिया थी, चूंकि अंश समान है और सात पांच से बड़ा है, अतः तीन बटे सात तीन बटे पांच से बड़ा है, यह बताता है कि रोहित ने अच्छी तरह अभ्यास नहीं किया, रोहित को मित्रों भिन्नों के परिणाम की समझ नहीं है, रोहित अंश और हर की अवधारणा नहीं जानता, रोहित तुल्य और भिन्नों की अवधारणा नहीं जानता। तब आपका उत्तर 324 का उत्तर सभी लोग बताएँगे। उत्तर क्या हो जाएगा? भिन्नों की तुलना पढ़ाते समय जिसमें अंश समान है, जैसे तीन बटे पाँच और तीन बटे सात रोहित की प्रतिक्रिया थी, चूंकि अंश समान है और सात पाँच से बड़ा है, अतः तीन बटे सात तीन बटे पाँच से बड़ा है, यह बताता है तो क्या बताता है? सभी लोग उत्तर बताएँगे। उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? सभी का उत्तर हो जाएगा डी, कि रोहित तुल्य भिन्नों की अवधारणा नहीं जानता, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो इसका सही होगा। तुल्य भिन्नों की अवधारणा नहीं जानता। रोहित ने जिस प्रकार से भिन्नों में बड़ा छोटा ज्ञात करता है वह तरीका गलत है, जिससे यह पता चलता है कि रोहित तुल्य भिन्नों की अवधारणा नहीं जानता, यानी विकल्प नंबर जो डी है वो आपका सही होगा। तब अगला क्वेश्चन हमें बताना है वो क्या होगा। सभी को बताना है कि छोटे बच्चों में गणितीय विचार निम्न क्रम में विकसित किए जा सकते हैं। किस क्रम में विकसित किए जा सकते हैं? जल्दी से उत्तर बताओ। चित्र संकेत ठोस वस्तुएं, संकेत चित्र ठोस वस्तुएं, ठोस वस्तुएं चित्र संकेत, ठोस वस्तुएं संकेत चित्र। तब आपका उत्तर क्या होगा? प्रश्न क्रमांक 325 का उत्तर बताना है और सभी लोग बताएँगे कि छोटे बच्चों में गणितीय विचार निम्न क्रम में विकसित किए जा सकते हैं। कौन से क्रम में विकसित किए जा सकते हैं? सभी का आंसर आनी चाहिए। तब सभी ने उत्तर क्या बताया है? थ्री टू फाइव का उत्तर बताया है सी, यानी कि ठोस वस्तुएं, चित्र और संकेत, है ना। सी नंबर इसका सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया मंगल जी, सुरेंद्र जी, सी नंबर इसका सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन अपना क्या है? छोटे बच्चे, बच्चों में गणितीय विचार विकसित करने के लिए सबसे उपयुक्त तरीका सर्वप्रथम उन्हें ठोस वस्तु दिखाएँ, जिससे उन्हें उसके बारे में व्यक्त करने में कठिनाई ना हो, अन्यथा वे उसके बारे में ठीक से जवाब नहीं दे पाएँगे। चित्र दिखाकर भी संतोषजनक उत्तर बच्चों से आप प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद आप संकेत के माध्यम से बच्चों को समझा सकते हैं। तब अगला हमारा क्वेश्चन है कि कक्षा में एक छात्र बोलने में कठिनाई महसूस करता है, स्वयं की अभिव्यक्ति के लिए आप उसे कैसे प्रोत्साहित करेंगे? बताना है उत्तर। परिचर्चा का आयोजन करके, ऐसे खेलों का आयोजन करके जिसमें बच्चे बोलना पसंद करें, जो स्वयं की अभिव्यक्ति अच्छे ढंग से करे उसे अधिक अंक देकर, या बच्चों को कक्षा की गतिविधियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करके। तो आपको उत्तर बताना है कि कक्षा में एक छात्र है, बोलने में कठिनाई महसूस कर रहा है, स्वयं की अभिव्यक्ति के लिए आप उसे कैसे प्रोत्साहित करेंगे? तो उत्तर बताना है, सभी लोग उत्तर बताएँगे फटाफट से।